Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम लेकर के आए हैं भिंडी में लौंग लगाते हुए चौंक जाएंगे। हाँ, आप लोगों ने थंबनेल पे देखा होगा कि भिंडी में लौंग लगा के हम तेल में डालेंगे। तो आप लोग एंड तक देखना। और हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो सब्ज़ी तो सभी खाते हैं, लेकिन चलिए आज हम भिंडी में लौंग लगा करके बताते हैं कि क्या करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और अपनों के साथ शेयर करना। तो इस तरह से भिंडी को पहले धुल करके फिर इसको कपड़े से पोंछ लेना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से एक भिंडी ले लेंगे, फिर इसमें हम ढेर सारी लौंगें, कम से कम 20 से 25 लौंग एक भिंडी में लगा देंगे, चारों साइड से लगा देंगे। लगाने के बाद में आप सोच नहीं सकते हैं कि ये कितना अच्छा हमारा ये भिंडी काम करती है। तो इस तरह से सारे में हमने लौंग लगा दी है। देखिए इस तरह से इसमें लगा देना है, चारों साइड से लौंग लगा करके इसको तैयार कर लीजिए। और लौंग लगने के बाद में आगे हम कहाँ इसमें चारों साइड से लौंग लगा लीजिए। लगाने के बाद में आगे आप लोग देखते रहिए। तो देखिए पूरे में हमने लौंग लगा दी है। जिसमें फूल हो वो वाली हो तो ज़्यादा अच्छा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना फूल की भी लौंग लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए पूरी भिंडी में हमने लौंग लगा करके तैयार कर दी है। तो चलिए अब आगे हम इसको गैस को ओपन कर लीजिए। गैस को एकदम लो फ्लेम पे रखना है। उसके बाद में एक कढ़ाई चढ़ा दीजिए, कोई भी हो, अगर लोहे की हो तो ज़्यादा अच्छा नहीं है तो आप कोई भी फ्राई पैन या कुछ भी चढ़ा सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, कम से कम दो बड़े चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन दो बड़े चम्मच तेल हम आराम से इसमें एक भिंडी में डाल सकते हैं। अब ये जो लौंग लगा करके हमने रखी है, ये भिंडी को हम इसी के अंदर डाल देते हैं और इसको लो फ्लेम पे पकाना है। बहुत गैस को तेज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर गैस तेज़ कर देंगे तो ये हमारा जो भिंडी है बहुत जल्दी जल जाएगी। तो अब इसमें हम एक प्याज कटा हुआ डाल देते हैं और फिर डाल देते हैं जो हमारी होती है कलौंजी, जिसको हम अचार में डालते हैं, जो अचार का स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है, वही इसमें डाल देना है। फिर एक चम्मच इसमें हम मेथी दाना डाल देते हैं। अब इसको लो फ्लेम पे हमें पकाना है, एकदम आराम से चलाते हुए, और भिंडी के ऊपर थोड़ा-थोड़ा तेल डालते रहेंगे ताकि भिंडी हमारी चारों साइड से अच्छे से पक जाए। जब अच्छे से पक जाएगी तभी इसका आप देखेंगे, देख सकते हैं इस तरह से इसको बराबर चलाते रहना है। और चलाने के बाद में आप देखेंगे आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लगेगा, क्योंकि लो फ्लेम पे हमें पकाना है। तो देखिए करीब आधा ये पक गया है और भिंडी को पलट करके इसको हमें सेक लेना है अच्छे से तेल में। और ये सारी चीज़ें जो होती हैं इनको पकाने के बाद में क्या होता है, इसका सारे गुण तेल के अंदर आ जाते हैं। तो इस तरह से इसको धीमी गैस पे पकाते चलाते हुए पकाएंगे और पकाने के बाद में पहले इसे इसी तरह चलाते रहना है।
और ये हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक मतलब बहुत ज़्यादा जलाना भी नहीं है और ना बहुत ज़्यादा इसको पकाना, कच्चा ही रखना है। तो इस तरह से उलट पलट के हम इसको पकाते रहेंगे। तो देखिए ये काफ़ी मात्रा में पक गई है। अब गैस को हमें लो ही रखना है और इसको मैंने बताया आपको 10 मिनट लगेगा, आराम से 10 मिनट लग जाता है धीरे धीरे पकाते हुए, क्योंकि प्याज हमारा है और भिंडी ये जो होती हैं ये चीज़ें पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसको हम देखिए कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है, इसी तरह इसको हमें चलाते रहना है। और ये जब अच्छे से पक जाएगी फिर हम आगे बताते हैं कि इसको हमें करना क्या है। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल पक गई है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। गैस बंद करने के बाद में इसे हम नीचे उतार लेते हैं। तो देख सकते हैं भिंडी भी हमारी पक गई है और प्याज भी हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब चलिए गैस को हम बंद कर देंगे। अब ये हमारा जो तेल है ये बनके तैयार हो चुका है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भिंडी में लौंग लगाने से क्या होता है, तो लौंग जो होती है वो हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है और ये जो भिंडी है ये भी हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अब इसमें हमने जो प्याज डाला है और मेथी दाने हैं और कलौंजी हैं, ये सारी चीज़ें मिलके हमारे बालों को जो असमय पकते हैं या बाल बहुत झड़ते हैं उसके लिए आप इस तेल को यूज में ला सकते हैं। इससे आपके बाल टूटेंगे नहीं और सफ़ेद भी नहीं होंगे, क्योंकि आजकल हर किसी के बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। तो इस तरह से इसको हम छान करके इसको अलग कर लेंगे। अब जितने भी इसके गुण हैं सारे तेल के अंदर आ चुके हैं। अब इस तेल को ठंडा कर लीजिए, उसके बाद में किसी बोतल में आप भर के रख सकते हैं। और फिर अपने बालों में जब भी बाल धुलना हो उसके एक दिन पहले आप इसको लगा सकते हैं। जैसे कि हमारे बालों में रूसी हो जाए उसमें भी आप इस तेल को यूज कर सकते हैं। और इस समय होली में रंग खेला गया है तो बाल हमारे एकदम ड्राई ड्राई से हो गए हैं। इस समय आप ये तेल बना करके लगाएंगे तो आपका तेल बहुत अच्छे से बालों में कर, अच्छा रहेगा। आगे अगली टिप्स हमारी है कि हाथों में हम लोग जब कलर खेलते हैं तो ये हमारा ग्रीन कलर है, देखिए ये कितना पक्का कलर होता है, इसको छुड़ाने में बहुत ही दिक्कत होती है। तो चलिए इसके लिए हम बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर के आए जिससे कि आपका कलर बहुत जल्दी छूट जाएगा। काफ़ी कलर लगा है अभी हमारे हाथों में, तो आप लोगों के साथ में मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये टिप्स शेयर करते हैं। एक नींबू ले लीजिए, इसको आधा कट कर दीजिए बीच से, और कट करने के बाद में हमें सिर्फ इसमें दो तीन चीज़ें चाहिए जो कि हमारे घर में ही मिल जाती हैं और इससे हमारी स्किन का कोई भी नुकसान नहीं होगा। आप अपने हाथ में लगा हो या चेहरे पे लगा हो या कहीं भी आपके रंग लगा हो तो आसानी से आप छुड़ा सकते हैं। कोई भी शैम्पू ले लीजिए, चाहे क्लिनिक प्लस हो या कोई भी, थोड़ा सा शैम्पू अपने हाथ पे डालिए अगर रेड वाला कलर है तो वो बहुत जल्दी छूट जाता है, क्योंकि ग्रीन वाला बहुत पक्का कलर होता है, इसलिए इसमें बहुत थोड़ा सा टाइम लगता है। अब इस पर हम दो चार बूंद नींबू की डाल देंगे। अब ये दोनों चीज़ें मिक्स कर देंगे। उसके बाद में आप ले लीजिए इनो। इनो को थोड़ा सा इसमें हम थोड़ा सा इनो भी डालेंगे, जिससे कि कलर बहुत जल्दी रिमूव होता है हमारे हाथों पे। जितना भी कलर लगा है वो बहुत जल्दी छूट जाएगा। अब इन तीनों चीज़ों को हमें इस तरह से मिक्स करके अपने हाथों में अप्लाई कर लेना। जहाँ भी आपके कलर लगा है आप वहाँ पे इस तरह से लगाएंगे तो देखेंगे तुरंत रंग छूटता है, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। बस यही है कि ग्रीन कलर काफ़ी पक्का होता है तो इसको आप दो तीन बार लगाएंगे तो आपका कलर बहुत जल्दी ही दो बार में ही छूट जाएगा। और रेड होता है तो वो एक ही बार में आपका सारा कलर छूट जाएगा। तो इस तरह से इसको धीरे धीरे मसाज करते हुए हमें छुटाना है। अगर चेहरे पे बहुत ज़्यादा कलर लग गया है तो आप इस तरह से लगा करके छुटा सकते हैं और आपके चेहरे में कोई भी इसका रिएक्शन नहीं होगा, आपका कलर भी छूट जाएगा और चेहरा भी आपका ग्लो करेगा। और ये बहुत काफ़ी अच्छा होता है। मेरे हाथों में बहुत सारा कलर लगा था, मैंने इसी से पहले भी छुड़ाया था। अब ये देख सकते हैं कितनी जल्दी से ये रिमूव होता है। अब ये देखिए कितना अच्छे से ये छूट गया है, थोड़ा सा बचा है। अब आप नींबू ले लीजिए, उसको इस तरह से थोड़ी देर रगड़ेंगे तो देखेंगे आपके हाथों का कलर बहुत जल्दी से साफ़ हो जाएगा। कितना गाढ़ा रंग था और कितना काफ़ी कम हो गया है, क्योंकि मैंने तुरंत धुल दिया था। अब इसको लगाने के बाद में आप एक दो मिनट तक रगड़ेंगे तो आपके हाथों से बहुत सारा रंग छूट जाएगा और ये आपको नुकसान भी नहीं करेगा, आपकी स्किन को भी नहीं नुकसान करेगा। तो आप इस रेमेडी को अपना करके अपने कलर को छुड़ा सकते हैं, क्योंकि होली में हर कोई कलर खूब खेलता है। देखिए कितना अच्छे से छूट गया है और ये सभी के साथ में होता है कि होली में रंग खेलने के बाद में हमारे हाथों में बहुत सारा कलर लगा रहता है, जो कि हम लोगों के लिए आटा गूँथते हैं तो आटे में भी हो जाता है। तो देख सकते हैं कितना जल्दी से हमारा रंग छूट गया है। उम्मीद करती हूँ आज की हमारी ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद। Thank you.